दोस्तों एपिसोड की शुरुआत में हमें एक तंग गली में काफी खस्ता हालत में रह रहे डेंची को दिखाया जाता है।
काफ़ी
डेंची की आँखें खुलती है तो डेंजी अपने पेट डेविल से बोलता है, चलो दोस्त काम पे चले। डेंजी रास्ते में अपने पेट डेविल से बात करता हुआ जा रहा था। डेंजी बोलता है, पता है दोस्त, मुझे पेड़ काटने के महीने के साठ हज़ार मिलते हैं, फिर भी मुझे अपने कर्ज चुकाने के लिए अपनी एक किडनी और एक आँख और अपना एक कोटा तेरह लाख में बेचने पड़े।
और
अभी भी मुझ पर बहुत सारा कर्ज बाकी है, पता नहीं ये कब खत्म होगा। लेकिन तभी डेंजी का पेट डेविल गुर्राने लगता है, जिस पर डेंजी बोलता है, समझ गया दोस्त, अब टाइम है थोड़ा एक्स्ट्रा इनकम कमाने का। टोक्यो में मरे हुए डेविल के अच्छे पैसे मिल जाते हैं। आखिर सबसे ज्यादा फायदा डेविल हंटिंग में तो है, और इस वाले डीमन से हमें कम से कम तीन लाख तो मिल ही जाएँगे। और डेंजी अपने पेट डेविल को उठाकर चैन शो स्टार्ट करता है और पलक झपकते उस डीमन को मार गिराता है। डेंजी बोलता है, ये टमाटो डेविल है, ये अपने बीजों से वापस आ सकता है, तो इसे जला देना। और हमें दूसरे कैरेक्टर यकूजा को दिखाया जाता है। यकूजा बोलता, बहुत अच्छे डेंजी, इस बॉडी के हमें ब्लैक मार्केट से लगभग चार लाख मिल जाएँगे, जिसमें से तुम्हारा पुराना उधार, ब्याज, खोजी टीम और फॉर्मेलिटी के हटा दिया जाए तो तुम्हें मिलेंगे सिर्फ सत्तर हजार। और डेंजी अपने सत्तर हजार लेकर घर की तरफ चल पड़ता है। डेंजी रास्ते में बोलता है, इसमें से घर का खर्च, पानी का बिल और बाकी चीजें हटा दूं तो सिर्फ अट्ठारह सौ रुपए बचेंगे, जिससे मुझे पूरे महीने चलाना होगा। इसका मतलब ये है Pochita कि हमें आज फिर से एक ब्रेड खाकर सोना पड़ेगा। हमें डेंजी के पीछे यकूजा को दिखाया जाता है। यकूजा का ड्राइवर बोलता है, मास्टर, हम डीमन हंटिंग का काम डेंजी को छोड़कर किसी और से भी तो करवा सकते हैं। जिस पर यकूजा बोलता है कि डेंजी के फादर ने हमसे काफी कर्ज लिया था, जो वो भरते भरते मर गया, लेकिन अब उसका बेटा हमारे उस कर्ज को भर रहा है। इसके साथ ही डेंजी हमारे लिए खास है, क्योंकि उसे जो काम दिया जाए वो उसे पूरा करता है। यकूजा का ड्राइवर कार जाकर डेंजी के सामने रोकता है और बोलता, अगर तुम जलती सिगरेट खा जाओगे तो मैं तुम्हें सौ यन दूंगा। डेंजी बोलता है, क्या सच में? और डेंजी सिगरेट लेकर उसे खा जाता है। ड्राइवर पैसे देता और वहां से निकल जाता है। इसके बाद डेंजी Pochita से बोलता है, दोस्त तीन दिन का और खर्च निकल गया। जिसके बाद Pochita को लेकर वो अपने घर पहुंचता है। डेंजी Pochita को ब्रेड खिलाते हुए बोलता है, दोस्त मैंने सुना है कि आम लोग ब्रेड पर जैम लगाकर खाते हैं, पर ये सब मेरे लिए तो बस एक सपने जैसा है। मुझे तो लगता है कि मैं अपना कर्ज भरते भरते ही मर जाऊंगा। अगर मेरी कोई आखिरी विश पूरी होती तो मैं मांगता कि मुझे एक गर्लफ्रेंड मिल जाए जिसके साथ मैं अपनी जिंदगी का आखिरी वक्त बिता सकूं। इसके साथ ही डेंजी को नींद आ जाती है और हमें उसका पास दिखाया जाता है। तेज बारिश में डेंजी अपने फादर की ग्रेव के सामने खड़ा होता है, तभी वहां पे यकूजा आता है और बोलता है, हे लड़के, तेरे बाप ने मुझसे सात लाख लिए थे, अगर कल तक तूने मुझे वो पैसे नहीं दिए तो मैं तेरे टुकड़े करके तुझे ही बेच दूंगा। ये कहकर यकूजा वहां से चला जाता है। लेकिन तभी डेंजी को चेनशो की आवाज आती है और डेंजी जब मुड़ता है तो उसके सामने Pochita होता है, जिसे देखकर डेंजी डर जाता है। लेकिन डेंजी Pochita को देखकर बोलता, अगर तुम मुझे मारना चाहते हो तो अभी मार दो। पर तभी चेनशो की आवाज बंद हो जाती है। डेंजी देखता है कि Pochita घायल है और खुद भी मरने वाला है, जिस पर डेंजी बोलता है कि मैंने सुना है कि डीमन इंसान के खून से खुद को हील कर सकते हैं, अगर तुम्हें मरना नहीं है तो मुझे काटो और मेरे साथ डील करो। Pochita डेंजी को काट लेता है। डेंजी बोलता है, ये एक डील है, अब से तुम मेरी मदद करोगे और मैं तुम्हारी, मैं भी तुम्हारी तरह मरना नहीं चाहता हूँ। दूसरे ही पल हमें डेंजी को यकूजा के सामने दिखाया जाता है। यकूजा को डेंजी एक लिटिल डीमन देते हुए बोलता है कि तुम मुझे ऐसा डेविल हंटर हायर कर लो, जिसके बाद हमें प्रेजेंट टाइम डेंजी दिखाया जाता है जो Pochita को लेकर सो रहा होता है।
का
पर तभी Denji की अचानक से आंखें खुल जाती है और Denji को खून की खांसी आने लगती है।
है। है।
Denji बोलता है Pochita मेरी माँ को ब्लड कैंसर था, शायद अब वो रोग मुझे भी लग गया है। तभी डोर नॉक होता है और डोर पर यकूसा होता है। यकूसा बोलता है Denji एक डीमन दिखाई दिया और Denji भी उनके साथ चला जाता है। Denji यकूसा एक वीरान फैक्ट्री में जाता है।
कोई
वीरान फैक्ट्री में चारों तरफ सिर्फ सन्नाटा होता है। Denji बोलता है मुझे लगता है कि वो डीमन यहाँ से भाग गया है। यकूसा बोलता है पता है Denji तुम मेरे एक वफादार कुत्ते की तरह हो, लेकिन मुझे कुत्ते की बदबू पसंद नहीं। तभी पीछे से एक तलवार आती है जो Denji और Pochita के आर पार हो जाती है।
यकूसा बोलता कि मुझे तुम्हारी तरह ही ताकत चाहिए थी, इसीलिए मैंने भी
ताकत के लिए डीमन से सौदा किया और हमें ठीक यकूसा के पीछे उसी डीमन को दिखाया जाता है। डीमन बोलता है कि मैं दुनिया में सभी डीमन हंटर्स को मरा हुआ देखना चाहता हूँ। इन्हें देखो लड़के, इन्हें ताकत की भूख थी, मैंने इन्हें थोड़ी सी ताकत दी और अपना गुलाम बना लिया। ये मेरी ज़ॉम्बी की फौज है और मैं हूँ ज़ॉम्बी डेविल, मुझे तुम जैसे लोगों से नफरत है। और ये कहते हुए अपनी सेना ज़ॉम्बी को Denji को मारने के लिए भेजता है। यहाँ पर Denji भागने की कोशिश करता है लेकिन पकड़ा जाता है।
है।
Denji जमीन पर गिरता हुआ सोचता है कि मुझे अमीर होने की इच्छा नहीं थी, बस मैं तो एक आम जिंदगी चाहता था।
क्या वो भी मेरे नसीब में नहीं है? इसके साथ ही Denji पर कई सारे वार ज़ॉम्बीज़ करने लगते हैं और Denji की चीख के साथ सब कुछ शांत हो जाता है और कचरे के डिब्बे में हमें Pochita और Denji के टुकड़े दिखाए जाते हैं।
वो
Denji
की खून की एक बूंद Pochita के मुंह में जाते हैं, जिससे Pochita अपनी आंखें खोलता है और Pochita को वो समय याद आता है जब वो लकड़ी Denji के साथ काट रहा होता है। यहाँ पर Denji Pochita को ब्रेड खिलाते हुए बोलता है, Pochita मेरे दोस्त, मुझे लगता है कि मैं डीमन
बैठकर है। से लड़ता हुआ एक दिन मारा जाऊंगा, लेकिन मुझे इस बात का दुख रहेगा कि मैं तुम्हें अकेला छोड़ गया, जिसके बाद तुम भूख से या किसी और डीमन हंटर के द्वारा मारे जाओगे।
तुम
लेकिन मैंने सुना है कि डीमंस में पावर होती है कि वो इंसान की मरी हुई बॉडी पर काबू कर सकते हैं। अगर Pochita तुम ऐसा कर सकते हो तो तुम मेरी बॉडी पर काबू कर लेना और वो सपने पूरा करना जो मैं कभी नहीं कर पाया। और कहानी पास्ट से प्रेजेंट में शिफ्ट होती है, जिसमें Denji की बॉडी को कंट्रोल करके Pochita उसके बॉडी पार्ट जोड़ देता। तभी Denji को एक सपना आता है। सपने में Pochita को देखकर Denji समझ जाता है कि Pochita ने उसकी बॉडी को कंट्रोल किया है। Denji बोलता है तुमने अपना वादा पूरा किया दोस्त। पर सपने में Pochita भी बोल पा रहा होता है। सपने में Pochita बोलता है Denji मुझे तुम्हारे सपने सुनना हमेशा से अच्छा लगता था, इसीलिए मैं तुम्हारे साथ एक नया कॉन्ट्रैक्ट बना रहा हूँ। मेरा दिल तुम्हारा होगा और तुम्हारे सपने मेरे। इसी के साथ Denji की आंखें खुल जाती है और Denji खुद को एक पीस में पाता है, लेकिन Denji की बॉडी पर Pochita की चैन शो स्टार्ट करने वाली वायर लगी होती है। लेकिन तभी डेविल की नजर फिर से Denji पर जाती है।
ज़ॉम्बी
यहाँ पर Denji को जिंदा देखकर पहले तो वो हैरान होता है, लेकिन इस बार वो हुक्म देता है कि जाओ मेरे ज़ॉम्बी साथी उसे चबा जाओ ताकि वो वापस ना आ पाए।
Denji बोलता है वैसे तो मैं तुम्हें मारना नहीं चाहता, लेकिन अगर तुम मेरे रास्ते में आओगे तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा भी नहीं।
और
Denji अपनी छाती पर लगी वायर को खींचता है, लेकिन तभी सारे ज़ॉम्बी Denji पर कूद पड़ते हैं। यहाँ पर Denji chainsaw
मैन बनकर बाहर आता है और सभी ज़ॉम्बीज को काटता हुआ ज़ॉम्बी डेविल पर हमला करता है। यहाँ पर ज़ॉम्बी डेविल को बचाने के लिए बहुत सारे ज़ॉम्बीज आते हैं, लेकिन यहाँ पर chainsaw Man को निपटाता हुआ ज़ॉम्बी डेविल को चीर देता है।
सभी पर
फिर भी वो ज़ॉम्बीज डेंजी पर हमला करता है। डेंजी कि तुम पूरी तरीके से डीमन बन चुके हो, लेकिन अगर तुम खत्म हो जाओ तो मेरा उधार भी खत्म हो जाएगा और सभी को काटना शुरू करता है।
बोलता
जिसके साथ ही सुबह हो जाती है।
और
सुबह वहाँ एक कार आती है जिसमें से तीन लोग उतरते हैं।
जब वो लोग
अंदर जाते हैं तो डीमंस की बॉडी के बीच वो डेंजी को देखते हैं।
उनमें से
एक बोलता है कि एक डीमन बच गया, जिस पर वो लड़की डेंजी के पास जाती है और बोलती है तुम्हारी स्मेल ना डीमन जैसी है ना इंसान जैसी।
और
हाँ मुझे पता है कि ये तुमने किया है। डेंजी बोलता है मुझे थाम लो, और डेंजी गिरने वाला होता है पर उससे पहले ही वो लड़की उसे थाम लेती है। उसके पकड़ते ही डेंजी वापस से इंसान बन जाता है। वो लड़की डेंजी से बोलती है कि मैं डेविल हंटर हूँ और सेफ्टी डिपार्टमेंट में काम करती हूँ, लेकिन मैं यहाँ पर ज़ॉम्बी डेविल को मारने आई थी जिसे तुम पहले ही मार चुके हो।
है। मैं तुम्हें
दो ऑप्शन देता हूँ, या तो मैं तुम्हें डेविल की तरह मार दूं या फिर तुम मेरे लिए काम करो और तुम्हारे खाने की पूरी जिम्मेदारी मेरी।
या।
डेंजी पूछता है कि खाने में क्या मिलेगा, जिस पर वो लड़की बोलती है सैंडविच और बटर, सलाद और डेजर्ट में भी बहुत कुछ। डेंजी बोलता है लंच में क्या मिलेगा, और इसके साथ ही एपिसोड ये पे खत्म हो जाता है। दोस्तों आपका एपिसोड कैसा लगा जरूर बताएं, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो करना ना भूलें।
सो, मिलते हैं अब इसके नेक्स्ट एपिसोड में। Thanks for watching and sayonara.